अब देखिए बच्चों, यहाँ सॉल्यूशन में किस तरीके से कराना हूँ, अगर आप देखोगे तो यहाँ पे देखिए ये मेरे पास आंसर्स भी हैं। क्यों लेके आया हूँ? क्योंकि बच्चों सिर्फ सॉल्व करना बड़ी बात नहीं है कि कौन से क्वेश्चन में ऐड करना है, कौन से क्वेश्चन में सब्ट्रैक्ट करना है। सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि एग्जाम में लैंग्वेज आप क्या लिखेंगे, ठीक है ना। तो आइए देखिए जरा इस क्वेश्चन को बच्चों, कह रहा है कि Abookexhibitionwasheldforfourdaysinaschool, ठीक है। तो किसी स्कूल में फोर डेज तक, है ना, day one, day two, day three, day four, चार दिनों तक, फोर डेज तक एक बुक एग्जीबिशन हुआ, ठीक है ना। उसके बाद द नंबर ऑफ टिकट्स, अब भाई इस एग्जीबिशन में जाने के लिए टिकट भी लग रहे होंगे, so the number of tickets were sold at the counter on the first, first day. Ticket sold कितने हैं, अब देखिए कैसे इसको पढ़ा जाएगा, first डे, फिर second day, third day and final day, है ना। फाइनल का मतलब फोर्थ डे, फाइनल का मतलब क्या हो गया, फोर्थ डे। फाइनल कौन सा डे होगा, लास्ट डे। लास्ट डे कौन सा होगा, थर्ड के बाद क्या आता है, फोर्थ, करेक्ट। तो फोर्थ डे वॉज रेस्पेक्टिवली, जब भी रेस्पेक्टिवली लिखा जाता है बच्चों तो आपको कैसे कनेक्ट करना है, ध्यान दें। ये देखिए first डे जो टिकट सोल्ड हुए हैं वो first वाले नंबर को डिनोट कर रहे हैं, यानी कि ticket sold first day, first day, अब देखिए लैंग्वेज कैसे लिखेंगे एग्जाम में, ticket sold on first day one thousand nine, one thousand ninety four, number पढ़ना आता है ना, ये क्या लिखा है 1094, यहाँ कॉमा लगाओगे तो 1094, ठीक। फिर इसके बाद अगर आप देखोगे so ticket sold on second day, इसीलिए मैं अलग-अलग कलर से अंडरलाइन कर रहा हूं। सेकंड डे जो दूसरा दिन था उस दिन कितने टिकट बिके, कॉमा के बाद कौन सा नंबर लिखा हुआ है, ये ब्लू कलर का, ये देखिए 1812। तो हम अपनी कॉपी में लिखेंगे क्या कि ticket sold on second day is equals to 1812, ठीक है ना। चलो यहां पर मैं आपको कॉमा भी लगा के आगे दिखा देता हूं ताकि आप नंबर्स को आराम से पढ़ सकें। first डे कितने टिकट सोल्ड हुए, 1094, करेक्ट। सेकेंड डे 1812 टिकट्स। अब थर्ड डे देखते हैं बच्चों। सो थर्ड डे अगर आप देखोगे तो यहां पर ये देखिए थर्ड डे को मैं ऐसा लाइट ग्रीन कलर से अंडरलाइन कर रहा हूं, तो थर्ड डे थर्ड नंबर को रिप्रेजेंट कर रहा होगा, यानी कि 2050। तो तीसरे दिन 2050 टिकट सोल्ड हुए, तो आप अपनी कॉपी में लिखोगे एग्जाम में ticket sold on third day is equals to two comma zero five zero, two thousand fifty, ठीक। फिर लास्ट डे का मतलब फोर्थ डे, तो फोर्थ डे कितने टिकट सोल्ड हुए ध्यान दें, ये देखिए मजेंटा कलर से मैं दिखा रहा हूं, फोर्थ डे 2715 टिकट सोल्ड हुए, कितने ticket sold on fourth day, fourth day is equals to 2751, so 2751। बच्चों प्लीज ध्यान दें, इन लैंग्वेज को बार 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 पढ़ें, ये लैंग्वेज आपको एग्जाम में लिखनी पड़ेगी, इसीलिए मैं लेके आया हूं। तो प्लीज लैंग्वेज पे जरूर ध्यान दें क्योंकि क्वेश्चन तो बहुत आसान है। उन्होंने हमसे क्या बोला है कि टोटल कितने टिकट सोल्ड हुए थे, find the total number of ticket sold on all 4 days, चारों दिन मिलाकर कितने टिकट सोल्ड हुए थे, तो सबको ऐड करना है, तो बस सिंपली ऐड कर दीजिए। अब ऐड करने के दो तरीके हैं, वो मैं आपको दिखाता हूँ। सो क्या किया हमने, यहाँ पर देखिए language, total ticket sold is equals to 1094 plus eight, 1812 plus 2050 plus 2751। अब इसको ऐड करने के दो तरीके हैं। मेथड वन देखिए, जैसे आपको पसंद है वैसे आप ऐड कर सकते हो। मेथड वन में हमने क्या किया, हमको ऐड करना है ना, क्या 1094 first day plus second day, 1812 third day, 2050, 2050 plus fourth day 2751। अब देखिए बच्चों, एक तरीका तो ये है कि हमने क्या करना है, सबसे पहले हमने क्या करना है, हमने इन दोनों को एक साथ ऐड कर दीजिए। यहाँ मैं रफ वर्क में आपको करके दिखा रहा हूँ। आपको एडिशन के भी तरह-तरह के तरीके पता होने चाहिए, तो वो भी मैं आपको दिखा रहा हूँ। अगर आप चाहो तो इन दोनों को एक साथ ऐड करके लिख दो, यानी कि 1094, फोर फोर डिजिट्स के नंबर है ना, 1812। चलिए ऐड करिए, four plus two six, nine plus one ten होता है, वन कैरी जाएगा, so eight plus one nine, nine plus zero nine and one plus one two. ठीक, तो इन दोनों का जो एडिशन आ रहा है यहाँ लिख दीजिए 2906, और उसके बाद ये वाला प्लस ऐसे ही लगा दो और इन दोनों का एडिशन एक साथ लिख दो, मतलब इन दोनों को एक साथ, इन दोनों को एक साथ, यानी कि 2050 प्लस 2751। ठीक, zero plus one one, five plus five ten होता है तो वन जाएगा यहाँ पर, जीरो प्लस वन वन और वन प्लस सेवन एट, या सीधे सीधे seven plus one eight, eight plus zero eight, two plus two four, four thousand eight hundred one, तो फोर थाउजेंड एट हंड्रेड वन। अब ऐसा आ गया, अब कुछ नहीं करना है। फाइनल स्टेप में हम क्या करेंगे, कुछ नहीं किया है, देख लीजिए इन दोनों को एक साथ और इन दोनों को एक साथ ऐड किया है। अब इन दोनों को ऐड करके ये आ रहा है, इन दोनों को ऐड करके ये आ रहा है, अब हम इन दोनों को ऐड कर लेंगे तो यहां से क्या आ जाएगा हमारे पास 2906, 2906 और प्लस 4801, 4801। चलिए ऐड करते हैं, six plus one seven, zero plus zero zero, eight plus nine seventeen और वन जाएगा कैरी यहाँ पर, two plus one three, three plus four seven, so seventy कितना आ गया, seven thousand seven hundred seven ticket solds, seven thousand seven hundred seven. अगर आप कॉमा लगाकर लिखोगे तो पीछे से वन टू थ्री डिजिट छोड़ के कॉमा, तो seven thousand seven hundred seven total tickets, total ticket solds in 4 days. तो आंसर कैसे लिखेंगे ये देखिए, total ticket solds is equals to seven thousand seven hundred seven. Okay, ये तो ये मेथड नंबर 1 है। क्या किया, इन दोनों को एक साथ ऐड किया, इन दोनों को एक साथ ऐड किया, इन दोनों का जो आंसर आया, इन दोनों को जो आंसर आया, उन दोनों को एक साथ ऐड किया, ऐसे है ना। ये उन बच्चों के लिए है जिनको चारों वैल्यूज एक साथ ऐड करने में प्रॉब्लम हो रही है, ठीक, इसलिए मैंने इजी तरीका बता दिया। अब मेथड नंबर 2 में हम क्या कर सकते हैं वो भी मैं आपको बता देता हूं।
मेथड नंबर टू में हम क्या कर सकते हैं, हमने चारों नंबर्स को एक के नीचे एक लिख लिया क्योंकि four digit four digit four digit four digit का नंबर है और आराम से एक ही साथ आप इसको ऐड कर सकते हो। One zero nine four plus one eight one two और plus two zero five zero और प्लस टू सेवन फाइव वन। ठीक है, आंसर आपका वही आएगा, आप चाहें जैसे भी करिए। टू सेवन फाइव वन, ठीक, तो ऐड करेंगे। नाउ स्टूडेंट्स ध्यान दें, फोर प्लस टू सिक्स, अब वंस प्लेस के डिजिट को ऐड करेंगे, four plus two six, six plus zero six, six plus one seven आ गया। ठीक है, nine plus one ten, ten plus five fifteen, fifteen plus five twenty, zero और टू चला गया carry, zero plus two two, eight plus two ten, ten plus zero ten, ten plus seven seventeen और carry one, one plus one two, two plus one three, three plus two five, five plus two seven. तो इस तरीके से आंसर आपका क्या आ जाएगा, आंसर आपका वही आ जाएगा। ठीक है, तो अगर आप चारों नंबर्स को एक साथ नहीं ऐड कर पा रहे हैं तो दो दो के पेयर ले लें, इन दोनों को एक साथ, इन दोनों को एक साथ, इससे थोड़ा सा ईजी हो जाता है, आंसर आपका वही है। लैंग्वेज आप देख लीजिए बच्चों, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए और अपनी कॉपी में कॉपी कर लीजिए इसको। ठीक है ना, आइए बढ़ते हैं बच्चों प्रॉब्लम नंबर टू की तरफ।